Hello students, welcome to my YouTube channel Geography Guru. आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं Class 10 SST सामाजिक विज्ञान की वर्कशीट नंबर 56 यानी कि कार्यपत्रक संख्या 56 को। आज की हमारी वर्कशीट काफ़ी आसान रहने वाली है और आज की वर्कशीट में हम जारी रखेंगे अपना अर्थशास्त्र का, इकोनॉमिक्स का थर्ड चैप्टर मुद्रा और साख। पिछली वर्कशीट में हमने इस चैप्टर से रिलेटेड जो वन मार्क्स के यानी कि very short answer type question है वो हमने डिस्कस किए थे। आज की इस वर्कशीट में हम शॉर्ट और लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन यानी कि थ्री मार्क्स और फाइव मार्क्स के जो क्वेश्चन है आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं वो हम डिस्कस करने वाले हैं। आज की वर्कशीट आसान है लेकिन थोड़ी सी लेंथी रहेगी, तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस वर्कशीट की। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, ये हमारी वर्कशीट नंबर 56 यानी कार्यपत्रक संख्या 56 है। हमारा विषय सब्जेक्ट SST सामाजिक विज्ञान है, जिसमें हम अर्थशास्त्र, यहाँ पे राजनीतिक विज्ञान लिखा गया जो कि नहीं होना चाहिए, अर्थशास्त्र का तीसरा चैप्टर है मुद्रा एवं साख, उसकी दोहराई करने वाले हैं। आज की दिनांक रहेगी 21 November 2020। हम शुरुआत करने से पहले दो चीज़ें हमें समझनी है। पहली हमें समझनी है कि साख क्या होता है। साख का अर्थ होता है ऋण, यानी जिसको हम लोन बोलते हैं, ओके। और दूसरी चीज़ हमें ये समझनी है कि लोन दो जगह से लिया जा सकता है। एक तो औपचारिक स्रोत होते हैं और एक होते हैं अनौपचारिक स्रोत, ओके, फॉर्मल और इनफॉर्मल सोर्स जिनको हम बोल सकते हैं इंग्लिश में। औपचारिक स्रोत होते हैं जैसे बैंक, कोऑपरेटिव, जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ है वो क्या है, औपचारिक स्रोत है। और दूसरे होते हैं अनौपचारिक स्रोत, जैसे हमारे फ्रेंड्स हो गए, हमारे रिश्तेदार हो गए, दुकानदार हो गया, व्यापारी हो गया, आड़ती हो गया, फाइनेंसर हो गए, वो क्या है, वो अनौपचारिक स्रोत है। अब दोनों जगह से हम ऋण ले सकते हैं। अब फ़र्क क्या होता है, डिफरेंस ये होता है कि जो औपचारिक स्रोत होते हैं वो आरबीआई के अंडर में होते हैं, यानी कि RBI reserve bank of India के अंडर में होते हैं, जबकि अनौपचारिक स्रोत होते हैं वहाँ पर कोई ऐसी बड़ी संस्था नहीं होती। अब जो औपचारिक स्रोत है, बैंक है, वहाँ पर ऋण जो हम लेंगे वहाँ उसकी ब्याज दर फिक्स होती है, जबकि अनौपचारिक स्रोत में फिक्स नहीं होती। आपसे ब्याज कितना लिया जाएगा वो उसके ऊपर डिपेंड करेगा, यहाँ पे फिक्स रहेगी। औपचारिक स्रोत होता है, यहाँ ब्याज की दर कम रहती है, जबकि अनौपचारिक स्रोत में ब्याज की दर अधिक होती है। औपचारिक स्रोत है, एक अंतर ये भी होता है कि यहाँ पर हमें कोलेटरल्स, जिसको हम कहेंगे समर्थन ऋणाधार, समर्थन ऋणाधार को समझने के लिए हम कह सकते हैं गारंटी की ज़रूरत पड़ेगी। जैसे हमें लोन लेना है तो हम लोन ले सकते हैं ज़मीन के ऊपर, प्लॉट के ऊपर, अपनी नौकरी की जो सैलरी स्लिप है उसके ऊपर ले सकते हैं, गाड़ी के ऊपर ले सकते हैं, ले सकते हैं ना। तो ये ऋण समर्थन ऋणाधार कहलाता है, ओके। जबकि अनौपचारिक स्रोत में ज़रूरत नहीं होती, वो आपको रिश्तेदार है, आपका मित्र है, या तो दे देगा या मना कर देगा, ओके।
औपचारिक जो स्रोत होता है इसमें समय थोड़ा ज़्यादा लगता है क्योंकि सरकारी काम रह गया। अनौपचारिक स्रोत में या तो हाँ या ना, समय नहीं लगता। औपचारिक स्रोत है, इसमें कागजी कार्रवाई ज़्यादा होती है, उसमें कम होती है। औपचारिक स्रोत में एक ये भी होता है कि हमने अगर पहला लोन नहीं चुकाया तो हम दूसरा लोन नहीं ले सकते, जबकि अनौपचारिक में ऐसा नहीं, हमने दस हज़ार रुपये ले रखे हैं, दोबारा ज़रूरत पड़ी और पाँच हज़ार रुपये और ले आए, हो सकता ना। तो ये मुख्य तौर पर अंतर होता है। ये हमने इसलिए पढ़ा है क्योंकि आज के प्रश्नों में काफ़ी जो क्वेश्चन है उसमें हम बात करने वाले हैं कि ये औपचारिक और अनौपचारिक स्रोत क्या है और क्या अंतर है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की हमारी वर्कशीट की। आज की इस वर्कशीट में कुल हमें नाइन क्वेश्चन दिए गए हैं, नौ क्वेश्चन दिए गए हैं। इनमें से हमारा जो नौवां क्वेश्चन है वो स्रोत आधारित प्रश्न है। पहले हम नाइन्थ क्वेश्चन को डिस्कस कर लेते हैं, हालांकि हम बाद में दोबारा डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पे दिया गया एक अनुच्छेद दिया गया, उसको हमें पढ़ना है, समझना है और फिर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर देना है। जैसे मेघा ने घर खरीदने के लिए बैंक से पाँच लाख रुपए का कर्ज लिया। अब बैंक क्या है? बैंक औपचारिक स्रोत है, ओके। तो उससे पाँच लाख रुपए का कर्ज लिया। इस कर्ज पर ब्याज की वार्षिक दर बारह प्रतिशत है, ओके, यानी कि एक प्रतिशत मासिक हो गई। इस कर्ज को वो दस वर्षों में मासिक किस्तों में लौटा सकती है, लौटाया जाना है, मतलब दस वर्ष लंबा समय उसे मिलेगा। और मेघा को बैंक से कर्ज लेने के लिए उसे अपनी नौकरी और वेतन संबंधी रिकॉर्ड दिखाने पड़े। ये क्या हो गई? गारंटी हो गई कि मेरे पास पैसा है, मैं लौटा सकती हूँ, ओके, तभी ऋण मिलेगा। बैंक नए घर के सभी कागज है वो भी समर्थक ऋण आधार के तौर पर क्या करेगा, अपने पास रख लेगा, ओके, जिन्हें मेघा द्वारा ब्याज समेत कर्ज लौटाने पर वापस कर दिया जाएगा। तो ये हमने पढ़ा कि कैसे मेघा ने बैंक से ऋण लिया, कैसे वो लौटाएगी। तो हमें कई सारी चीज़ें हैं वो बतानी है कि जैसे ऋण राशि कितनी है, तो ऋण राशि कितनी है, पाँच लाख रुपए है। समर्थक ऋण आधार क्या है? समर्थक ऋण आधार में दो चीज़ें हैं, नौकरी और वेतन संबंधी कागज़ जो डॉक्यूमेंट्स है, प्लस जो नए घर के कागज़ है वो समर्थक ऋण आधार है, दोनों चीज़ें हैं। अदायगी का स्वरूप क्या होगा, दस वर्ष में मासिक भुगतान किया जाएगा। आवश्यक कागजात क्या क्या चाहिए? आवश्यक कागजात जो चाहिए, आधार कार्ड चाहिए, फोटो चाहिए, बैंक की डिटेल चाहिए, नौकरी और वेतन संबंधी जो रिकॉर्ड है वो चाहिए, ओके। यहाँ पे तो एक ही बात की गई, लेकिन आधार कार्ड, फोटो, बैंक की डिटेल्स और वेतन या नौकरी संबंधी जिसको हम सैलरी स्लिप बोलेंगे उसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं प्रश्नोत्तर की। पहला जो हमारा प्रश्न दिया गया, ये दिया गया कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के कार्यों की व्याख्या कीजिए। आरबीआई, उसके कार्य क्या क्या होते हैं। तो इसका पहला कार्य होता है reserve bank of India Bharat सरकार की तरफ से मुद्रा जारी करता है, यानी कि बैंक, ये जो बैंक है जो हम नोट देखते हैं तो नोट कौन इश्यू करता है, आरबीआई।
दूसरा जो कार्य है कि भारत की जो मौद्रिक नीति यानी कि पैसे से संबंधित जो आर्थिक नीति है, उसमें रिजर्व बैंक भारत सरकार को अपनी राय या सलाह भी देता है, सजेशन देता है, सुझाव देता है। तीसरा कार्य ये बैंकों के कार्यों की निगरानी करता है। जितने भी बैंक होते हैं वो सभी बैंक किसके अधीन आते हैं? ये आते हैं आरबीआई के अंडर में आते हैं। ओके, और आरबीआई को इसलिए बैंकों का बैंक भी कहा जाता है। उसके बाद दूसरा जो प्रश्न दिया गया कि अनौपचारिक क्षेत्र को ऋण गति, जो अनौपचारिक क्षेत्र है उसकी ऋण गतिविधियों को कम किए जाने की आवश्यकता है। उचित तर्कों से अपने उत्तर की पुष्टि कीजिए। अनौपचारिक क्षेत्र कौन सा होता है? फ्रेंड, आड़ती, रिश्तेदार, व्यापारी, फाइनेंसर, वो सभी अनौपचारिक क्षेत्र में आते हैं। अब इसकी गतिविधियां कम होनी चाहिए, ऐसा ये कह रहे हैं। क्यों? तो पहला ये कि अनौपचारिक क्षेत्र में ब्याज की दर बहुत अधिक होती है और वो भी मन मर्जी की होती है। दूसरा, अनौपचारिक क्षेत्र से अगर हम ऋण लेते हैं तो लाभ कम होता है। लाभ कम क्यों होता है? क्योंकि हमारा अधिकतर जो लाभ होगा वो तो ब्याज में ही चला जाएगा, क्योंकि ब्याज अधिक है। तीसरा, अनौपचारिक क्षेत्र में नियम निश्चित नहीं होते, शोषण अधिक होता है, गुंडागर्दी भी होती है, तो इसलिए ये जो अनौपचारिक क्षेत्र है इसकी गतिविधियों को कम करना चाहिए और औपचारिक क्षेत्र को बढ़ाना चाहिए। तीसरा जो प्रश्न दिया गया, थर्ड क्वेश्चन है हमारा कि गरीबों के लिए स्वयं सहायता समूह, जिसे हम सेल्फ हेल्प ग्रुप भी बोलते हैं, संगठन महत्वपूर्ण क्यों है? पहला, स्वयं सहायता समूह यानी कि सेल्फ हेल्प ग्रुप के कारण गरीब बिना किसी समर्थक ऋण आधार के बैंक से ऋण ले सकते हैं। अब जो गरीब लोग हैं उनको बैंक लोन नहीं देता। क्यों नहीं देता? क्योंकि उन्हें क्या चाहिए? समर्थक ऋण आधार चाहिए, यानी कि गारंटी। अब जिनके पास घर नहीं है अपना, जिनके पास अपनी प्रॉपर्टी नहीं है, जो गवर्नमेंट जॉब में नहीं है, तो वो क्या गारंटी के तौर पे देंगे क्या? तो उनको लोन नहीं देता। लेकिन अगर हम सेल्फ हेल्प ग्रुप बना लेते हैं तो उसके नाम पर बैंक लोन दे देता है। तो इसके कारण गरीब बिना किसी समर्थक ऋण आधार के बैंक से ऋण या लोन ले सकते हैं। दूसरा है, स्वयं सहायता समूह से नियमित आय और बचत होती है, ये भी फायदा होता है। इसके बहाने से बचत होनी शुरू हो जाती है, बचत होगी तो आय भी होगी, क्योंकि काम धंधा करेंगे ना इसमें। तीसरा, आवश्यकता होने पर स्वयं सहायता समूह कम ब्याज पर सदस्यों को ऋण भी उपलब्ध करवाता है। जैसे सदस्य मान लीजिए बीस सदस्य हैं, हमारा सेल्फ हेल्प ग्रुप है, तो अगर किसी एक को पैसे की आवश्यकता है तो बाकी उन्नीस जो इकट्ठा करें, जमा करें थोड़ा थोड़ा महीने का, उसमें से उसको लोन भी दे देंगे और वो भी कम ब्याज पर। उसके बाद चौथा जो फोर्थ हमारा क्वेश्चन दिया गया, ये इस वर्कशीट का और इस चैप्टर के सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है कि भारत की अधिकांश जनता अभी भी ऋण के लिए अनौपचारिक स्रोतों पर क्यों निर्भर है। हमने बात की थी कि औपचारिक क्षेत्र होता है वहाँ ब्याज कम होता है, ब्याज कम होगा तो लाभ अधिक होगा, लेकिन फिर भी हमारे देश की आधे से अधिक जो जनता है वो अनौपचारिक क्षेत्र से ही लोन लेती है। क्यों?
ये हमें बताना है। पहला कि गरीब लोगों के पास औपचारिक स्रोत से ऋण लेने के लिए समर्थक ऋणाधार उपलब्ध नहीं है। अभी हमने बात की थी कि उसमें गारंटी चाहिए। गारंटी के तौर पे हम पशु, गाड़ी, घर, प्लॉट, इसके बेस पे लोन ले सकते हैं। ये गरीबों के पास है ही नहीं तो वो लोन कहाँ से लेंगे। दूसरा, औपचारिक क्षेत्र से पहला ऋण चुकाए बिना दूसरा ऋण नहीं ले सकते, इसलिए अगर किसी ने ऋण ले भी लिया, एक लोन ले भी लिया, तो वो वहाँ से कंटिन्यू नहीं कर पाता है, जबकि अनौपचारिक क्षेत्र से दूसरा भी ले सकते हैं, तीसरा भी ले सकते हैं, अगर हमारी जान पहचान है तो। इसलिए भी लोग अनौपचारिक क्षेत्र से ऋण लेना पसंद करते हैं। तीसरा, बैंक हर जगह उपलब्ध भी नहीं है। जैसे ग्रामीण इलाकों की बात करें तो हर जगह बैंक उपलब्ध नहीं है कि वो आसानी से लोन ले पाएँ, इसलिए उनको अनौपचारिक के पास ही जाना पड़ता है। चौथा, औपचारिक क्षेत्र से ऋण लेने में समय बहुत अधिक लगता है। लोन पास होते होते छः छः महीने लग जाते हैं। अब ज़रूरत हो, शादी हो अगले महीने और लोन मिलेगा दो महीने के बाद, क्या फ़ायदा हुआ? तो इसलिए भी लोग अनौपचारिक से ले लेते हैं। पांचवा है, औपचारिक क्षेत्र से ऋण लेने के लिए ज़्यादा कागजी कार्रवाई की आवश्यकता होती है। बैंक में बहुत सारी कागजी कार्रवाई की आवश्यकता है और आमतौर पे जो अनपढ़ या कम पढ़े लिखे लोग हैं वो इस झंझट में पढ़ना नहीं चाहते, इसलिए भी वो अनौपचारिक से ऋण लेते हैं। उसके बाद फिफ्थ क्वेश्चन दिया गया, साख की शर्तों से आप क्या समझते हैं, यह प्रत्येक व्यक्ति के लिए किस प्रकार भिन्न हो सकती है। तो ऋण लेते समय हम कई बातों का ध्यान रखते हैं, जैसे ब्याज की दर क्या होगी, लौटाने की अवधि क्या होगी, लौटाने की विधि क्या होगी, और समर्थन ऋणाधार और अन्य दस्तावेज, यानी कि इन चार वस्तुओं की। जब हम ऋण लेंगे तो पहले बात करेंगे क्या ब्याज रहेगा, कब लौटाओगे, कैसे लौटाओगे, महीने या छः महीने की किस्त होगी, और गारंटी क्या दोगे। ओके, चार चीज़ों की बात करेंगे। इन्हें साख की शर्तें कहते हैं, इन्हें ऋण की शर्तें भी कह सकते हैं, टर्म्स ऑफ क्रेडिट। ओके, अब ये अलग-अलग क्यों होता है कि प्रत्येक व्यक्ति का जो समर्थन ऋणाधार जो होगा, जो गारंटी देगा, वो अलग-अलग होगा, इसलिए ऋण की शर्तें भी अलग-अलग होती है। ओके, उसके बाद सिक्स्थ जो हमारा क्वेश्चन दिया गया, आसान सा है कि मुद्रा के आधुनिक प्रकारों ने जीवन को किस प्रकार सरल किया, व्याख्या कीजिए। आधुनिक प्रकार कौन से है? जैसे चेक, चेकबुक होती है, क्रेडिट कार्ड है, डेबिट कार्ड है, एटीएम है, फ़ोन पे है, गूगल पे है, ये भी उसमें आ गए, आधुनिक रूप है मुद्रा के। अब इससे जीवन आसान कैसे हो गया? तो इससे जीवन आसान, पहला कि मुद्रा के आधुनिक प्रकारों के कारण लेन देन करना आसान हो गया। आसान हो गया ना, तुरंत हम पेमेंट कर सकते हैं, चेक काट के दे दिया, हम ऑनलाइन ट्रांजैक्शन भी कर सकते हैं। दूसरा, अब लेन देन अधिक सुरक्षित भी हो गया। मान लीजिए आपको कुछ गाड़ी वगैरह खरीदनी है, आप पहले पैसे लेके जाते थे तो काफ़ी रिस्की होता था, अब ऐसा नहीं है कि पैसे लेके जाने की ज़रूरत ही नहीं है, आप सिर्फ ट्रांसफ़र करोगे। ओके, उसके बाद तीसरा कि इससे समय की भी बचत होती है, हम तुरंत भुगतान कर सकते हैं, हमें बैंक में लाइन में लगने की ज़रूरत अब कम पड़ती है। तो ये लाभ हैं, इससे जीवन हमारा काफ़ी ईजी हो गया।
सेवंथ जो क्वेश्चन दिया गया कि सलीम के जीवन में साख ने सकारात्मक भूमिका निभाई है। सलीम कौन है? हमारी बुक में दिया गया, नहीं पढ़ी है तो पढ़ लीजिएगा कि सलीम एक जूते का व्यापारी है, जूते बनाता है। तो त्यौहार के सीजन आने वाले थे तो उसने क्या लिया, ऋण लिया। ऋण कैसे लिया कि उसने जिससे ऑर्डर मिला था उसे एडवांस में पैसे ले लिए, तो वो ऋण ही हो गया। उसे कहा कि ऑर्डर मैं टाइम पे दूंगा। अब इससे क्या हुआ कि जब उसे एडवांस में पैसे मिल गए, पैसे आ गए, तो वो अपना कच्चा माल लेके आ पाया, दो मजदूर रख लिए, बड़ा फ़ायदा मिला उसे, यानी कि सकारात्मक भूमिका निभाई। इसी प्रकार अपने आसपास या संबंधियों के जीवन में साख की सकारात्मक भूमिका के दो उदाहरण देने हैं अपने आसपास। तो मैंने दो एग्जाम्पल जो मेरे आसपास हैं, जैसे मेरे मित्र ने, मेरे फ्रेंड ने शिक्षा के लिए ऋण लिया और शिक्षा के ऋण के कारण ही वह, यहाँ पे वह होना, वह अपनी पढ़ाई जारी रख पाया और बाद में वह अच्छी सरकारी नौकरी भी प्राप्त कर पाया। अगर लोन नहीं लेता तो शायद पढ़ नहीं पाता और शायद सरकारी नौकरी पर नहीं जा पाता। दूसरा, मेरे पड़ोस में रहने वाले गुप्ता जी ने बैंक से ऋण लेकर अपने कपड़े का व्यापार शुरू किया। व्यापार अच्छा चला तो धीरे धीरे करके ऋण भी लौटा दिया। अगर वह ऋण नहीं लेता तो शायद आज उनकी इतनी बेहतर स्थिति, आर्थिक स्थिति नहीं होती। ओके, तो ये दो उदाहरण है। आप अपने आसपास भी कोई एग्जाम्पल है कि ऋण लिया और वो फ़ायदेमंद रहा है तो वो लिख सकते हो। उसके बाद एट्थ जो क्वेश्चन दिया गया, एट्थ क्वेश्चन में बात की गई कि साख से आप क्या समझते हो, ये साख होता क्या है, और साथ ही साथ ये भी पूछा गया कि साख किस प्रकार संपत्ति और ऋण जाल दोनों की भूमिका निभा सकता है, यानी कि इससे हमारे लिए ये प्लस की बात भी हो सकती है और ये माइनस की बात भी हो सकती है, यानी कि लाभ भी हो सकता है और घाटा भी हो सकता है। कैसे एग्जाम्पल देने, तो पहले तो हमें बताना कि साख क्या है। साख मतलब ऋण या लोन। ओके, तो एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिसमें ऋणदाता यानी कि जो पैसा दे रहा है वो कर्जदार को पैसा, माल या सेवाएं देता है। कैसे? भविष्य में वायदे के अनुसार वापस लौटाने के लिए, यानी कि पैसा देता है, माल या सेवाएं देता है और भविष्य में वायदे के अनुसार कि पैसा लौटाया जाएगा, जो भी कंडीशन होगी उसके अनुसार, तो उसे बोलते हैं हम साख। आपने अपने फ्रेंड को दस रुपये दिए और कि मैं लौटा दूंगा चार दिनों के बाद, हो सकता है आप ब्याज तो नहीं लोगे लेकिन वो भी ऋण आएगा। ओके, लोन है वो, साख है। उसके बाद ये कि साख से लाभ भी हो सकता है, प्रॉफिट भी हो सकता है, लॉस भी हो सकता है। कैसे? अगर साख सोच समझ कर लिया जाता है और उसका उपयोग हम कम जोखिम वाले काम में करते हैं तो इससे ये संपत्ति की भूमिका निभा सकता है, लाभ होगा हमें। रिस्की अगर नहीं है तो प्रॉफिट होना है क्योंकि हम इन्वेस्ट कर रहे हैं। अगर जैसे सलीम ने किया, अगर साख अधिक जोखिम वाले कार्य में लगाया जाता है तो कई बार, जरूरी नहीं कि हर बार, लेकिन कई बार ऋण जाल की भूमिका भी निभा सकता है। जैसे स्वप्ना है, ये स्वप्ना कौन आ गई? ये स्वप्ना आपके चैप्टर में दिया गया, नहीं पढ़ा तो पढ़ के देखना। ये किसान आती है, छोटे किसान, वो लोन ले लेती है लेकिन फसल मारी जाती है।
फसल ख़राब हो जाती है और ऋण और ब्याज इतना ज़्यादा हो जाता है कि उसको ज़मीन का एक टुकड़ा बेचना पड़ता है। तो कई बार ऐसी सिचुएशन भी आती है। अब हम नाइन्थ और हमारा लास्ट क्वेश्चन है उसकी तरफ बढ़ते हैं कि मेघा के आवास ऋण के लिए निम्नलिखित विवरणों की पूर्ति कीजिए। तो जो डिटेल्स दी गई है कि ऋण कितनी ली, कितना लिया है उन्होंने, 5 लाख रुपए लिया है। समर्थक ऋण आधार क्या, नौकरी वेतन संबंधी डॉक्यूमेंट्स प्लस और कर लीजिए जो उसने घर खरीदा उसके कागज़। अदायगी का स्वरूप क्या रहेगा, 10 वर्षों में मासिक भुगतान करेगी, वो मंथली पेमेंट करेगी। आवश्यक कागजात क्या चाहिए, आधार कार्ड चाहिए, फोटो चाहिए, बैंक डिटेल्स चाहिए, पैन कार्ड चाहिए, सैलरी स्लिप चाहिए। आप सोच रहे होंगे ये कहाँ से ले आए, वैसे एग्जैक्टली तो यही चाहिए। आप सैलरी स्लिप अकेला भी लिख सकते हो तो चलेगा, क्योंकि डिटेल में इतना ही दिया गया। उम्मीद करता हूँ आपकी स्टडी, आपकी पढ़ाई बेहद अच्छे तरीके से चल रही होगी। ऐसे ही पढ़ते रहिए, साथ बने रहिए। अच्छा लगता है जब आप छोटा सा कमेंट करते हो, और भी अच्छा लगेगा अगर आप इसको शेयर भी करोगे। Thank you, bye bye, have a nice day.